Hello everyone, this is Rajiv here और इस वीडियो में हम लोग बात करने जा रहे हैं सॉर्टिंग के बारे में। सो sorting स्टार्ट करने से पहले अगर एरे तुम लोगों ने नहीं पढ़ा है और वन डायमेंशनल एरे नहीं क्लियर है तो डिस्क्रिप्शन में मैं लिंक दे दे रहा हूँ, जाके वन डायमेंशनल एरे का वीडियो पहले देख लो। वन डायमेंशनल एरे अगर नहीं आता है तो सॉर्टिंग में बेसिकली हम वन डायमेंशनल एरे को ही सॉर्ट करना सीखने वाले हैं, राइट? तो पहले जाकर वीडियो देख लेना। सो स्टार्ट करते हैं। सॉर्टिंग क्या होता है? What is sorting? So किसी चीज़ को सॉर्ट करना, राइट? That means कि uh, किसी भी एरे को असेंडिंग या डिसेंडिंग ऑर्डर में अरेंज करना। सो, अगर तुम्हारे पास suppose let's take example of a small array. So हमारे पास एक एरे है जिसमें एलिमेंट है like 10, 2, then 19 and then 7। अगर इस एरे को हमें असेंडिंग या डिसेंडिंग में अरेंज करना हो तो इसी को हम सॉर्टिंग बोलते हैं। जैसे सपोज इस एरे को मैंने असेंडिंग में अरेंज कर दिया, सो हमारा एरे हो गया 2, 7, 10, 19। यानी हमने एरे को क्या किया, सपोज इस एरे का नाम है ए डबल आर, तो हमने एरे को सॉर्ट कर दिया असेंडिंग ऑर्डर में। अगर इसको हम डिसेंडिंग में सॉर्ट करना हो तो एरे हमारा क्या हो जाएगा, हमारा एरे हो जाएगा 19, then 10, then 7, then 2। ये हमारा एरे यहाँ पे डिसेंडिंग ऑर्डर में सॉर्ट हो गया। तो सिंपल सॉर्टिंग यही होता है, एरे को असेंडिंग या डिसेंडिंग ऑर्डर में अरेंज करना। I hope ये सबको क्लियर हो गया होगा, ठीक। अब सॉर्टिंग uh, दो तरीके से हम कर सकते हैं, हालांकि सॉर्टिंग के बहुत सारे तरीके हैं तो अपना तरीका भी ईजाद कर सकते हो, बट बेसिकली दो मेजर तरीके हैं जो सॉर्टिंग में तुम्हें जानना है। पहला है bubble sort, bubble sort, और दूसरा है हमारा सिलेक्शन सॉर्ट, सिलेक्शन सॉर्ट। अब ये bubble sort सिलेक्शन सॉर्ट क्या है, एल्गोरिदम है। एल्गोरिदम का मतलब क्या, किस प्रोग्राम करने का एक तरीका। जैसे एक एक सिंपल एग्जांपल देता हूँ ना कि bubble sort है क्या, तुम्हें क्लियर हो जाएगा। ये कोई कंसेप्ट नहीं है, जैसे तुम फॉर लूप पढ़ते हो तो फॉर लूप का अपना एक सिंटेक्स है, ठीक। तो उस तरीके से bubble sort सिलेक्शन सॉर्ट कोई कोई जावा का कोई कंसेप्ट नहीं है, it's just a process, एक तरीका है, राइट। जैसे एग्जाम्पल मैं तुम्हें देता हूँ कि प्राइम नंबर चेक करने का प्रोग्राम लिखो, तुम कैसे करोगे, तुम पहले काउंट करोगे, count number of factors, number of factors, फिर क्या करोगे, चेक करोगे कि नंबर ऑफ फैक्टर अगर दो के बराबर है तो प्रिंट कर दोगे this is prime number. तो ये जो तुमने तरीका चूज किया अपने इस प्रॉब्लम को सॉल्व करने का, प्रॉब्लम क्या था कि तुम्हें प्रोग्राम लिखना था प्राइम नंबर चेक करने के लिए। सो तुमने एक तरीका निकाला और तुमने इसको नाम दे दिया कि प्राइम ए, तुमने इसको नाम दे दिया प्राइम ए, कि मतलब इस तरीके इस तरीके को मैंने नाम दे दिया प्राइम ए। सो, कोई भी अब प्राइम नंबर का प्रोग्राम उसको चेक करने का प्रोग्राम करना हो तो प्राइम ए मेथड को यूज कर सकता है। अब सपोज कोई और है कि उसने किसी और तरीके से प्राइम नंबर को चेक किया, उसने किस तरीके से चेक किया, उसने चेक किया कि अगर जो नंबर ऑफ फैक्टर्स है वो सिर्फ एक हुआ तो प्राइम नंबर कहलाएगा। अब भाई तुम प्राइम नंबर में अगर तुम जैसे फाइव है, फाइव में से फाइव को निकाल दो, सिर्फ वन से फोर तक देखो तो फाइव के एक ही फैक्टर मिलेगा ना, वन सिर्फ।
ठीक है। और उस बंदे ने क्या किया, ये जो उसका अपना तरीका था उसको कुछ और नाम दे दिया, जैसे प्राइम बी। अब आगे चल के पता चला तुम्हारी बुक में पढ़ाया जा रहा है कि प्राइम नंबर फाइंड करने के दो तरीके होते हैं, प्राइम ए प्राइम बी। नहीं, ये जस्ट एक तरीका था, किसी ने सोचा कि इस तरीके से इस प्रॉब्लम को हम सॉल्व कर सकते हैं। तो उसी तरीके से जो तुम्हारा bubble sort और सिलेक्शन सॉर्ट है, कुछ नहीं है, सिंपल एक प्रोसेस है कि कैसे हम अपने एरे को असेंडिंग या डिसेंडिंग ऑर्डर में अरेंज करेंगे। तुम बिना bubble sort सिलेक्शन सॉर्ट का नाम जाने भी कर सकते हो प्रोग्राम। अगर मैं अभी तुम्हें प्रोग्राम दे दूं कि एरे को असेंडिंग या डिसेंडिंग में अरेंज करने का प्रोग्राम लिखो, तो तुम जिस सोल्यूशन के आओ के साथ आओगे मोस्ट प्रोबेबली वो तुम bubble sort ही करोगे बिना जाने bubble sort के बारे में, राइट। सो चलो स्टार्ट करते हैं कि bubble sort जो है उसका हम कैसे यूज करेंगे, कैसे bubble sort तरीके को अप्लाई करेंगे, bubble sort एल्गोरिथम को अप्लाई करेंगे। तो bubble sort क्या होता है, bubble sort से हम कैसे एरे को असेंडिंग या डिसेंडिंग में सॉर्ट करेंगे। सो bubble sort में क्या होता है कि एरे के सारे एलिमेंट्स को हम आपस में कंपेयर करते हैं। जैसे मान लो एक छोटा सा मैं एरे लेता हूं, हमारे पास एक एरे है, मैं सिंपल छोटा एरे लेता हूं। जैसे एरे है हमारे पास thirty three, then nineteen, then seventy four and then fourteen, ये हमारा एरे है, ठीक है। हमें इसको असेंडिंग में अरेंज करना है। तो bubble sort में क्या होता है कि जीरो वन टू थ्री मैंने इंडेक्स लिख लिया एरे में। bubble sort में क्या होता है, हर एलिमेंट को उसके बगल वाले एलिमेंट से कंपेयर करते हैं, ठीक है। अब अगर हमें असेंडिंग ऑर्डर में सॉर्ट करना है तो जो छोटे एलिमेंट हैं, ठीक है, जो स्मॉलेस्ट एलिमेंट है वो पहले होने चाहिए और जो ग्रेटेस्ट बड़े एलिमेंट है वो बाद में होने चाहिए। असेंडिंग ऑर्डर यही तो होता है, छोटे से बड़ा, राइट। तो हम पहले जीरो को, जीरो इंडेक्स पे जो एलिमेंट है उसको वन से कंपेयर करेंगे और देखेंगे अगर जीरो इंडेक्स वाला एलिमेंट वन इंडेक्स वाले से बड़ा है तो दोनों को स्वैप कर देंगे। तो यहां देखो जीरो इंडेक्स पे क्या है थर्टी थ्री, वन इंडेक्स पे क्या है नाइनटीन, तो थर्टी थ्री नाइनटीन से बड़ा है तो हम स्वैप कर देंगे। तो स्वैप कर देंगे तो हमको एरे क्या मिलेगा, हमें नया एरे मिलेगा। नाइनटीन आ गया थर्टी थ्री की जगह, नाइनटीन की जगह थर्टी थ्री आ गया, then seventy four and then fourteen. ये हमारा जीरो वन टू थ्री, ये नया एरे हो गया। अब अब हम वन को टू से कंपेयर करेंगे, राइट। जीरो को वन से किए थे, वन को टू से, फिर से वही देखेंगे। वन इंडेक्स पे कितना है थर्टी थ्री, टू इंडेक्स पे कितना है सेवेंटी थ्री, सेवेंटी फोर, तो वन वाला क्या टू से बड़ा है, नहीं है, तो यहाँ पे स्वैपिंग नहीं होगा, तो हमें सेम एरे मिलेगा, हमारा एरे सेम रहने वाला है। सो, हर बार मैं लिख लूंगा हर कंपैरिजन के बाद, तो नाइनटीन, थर्टी थ्री, then हमारा सेवेंटी फोर एंड then fourteen, हमारा एरे इस बार सेम है जीरो वन टू थ्री। अब हम क्या करेंगे, पिछली बार वन को टू से किए थे ना, अब टू को थ्री से करेंगे। तो सेवेंटी फोर फोर्टीन से बड़ा है क्या, हाँ है, तो फिर स्वैपिंग होगा। तो हमारा एरे क्या हो जाएगा, हमारा एरे हो जाएगा नाइनटीन, थर्टी थ्री, सेवेंटी फोर की जगह क्या आ जाएगा फोर्टीन, और फोर्टीन की जगह क्या चला जाएगा सेवेंटी फोर।
0 1 2 3 हो गया। अब हम थ्री को फोर किसी से नहीं करेंगे क्योंकि थ्री के आगे तो कोई इंडेक्स है ही नहीं ना, तो अब थ्री को तुम किससे करोगे, तो लास्ट में हम टू को थ्री से करेंगे। यानी इसको ऐसे समझो कि तुम्हारे एरे का साइज अगर एन है, तुम्हारे एरे का लेंथ एन है, तो तुम क्या करोगे, एन माइनस टू इंडेक्स पे जो एलिमेंट है उसको एन माइनस वन इंडेक्स वाले से लास्ट में कंपेयर करोगे, ठीक है। मतलब एन माइनस टू, जैसे यहां पे देखो एन की हमारे एरे की साइज क्या है, one two three four, four है ना, तो एन माइनस टू क्या हो गया यहाँ पे, फोर माइनस टू टू, और एन माइनस वन यानी फोर माइनस वन थ्री, यानी लास्ट में हम सेकंड वाले को, यहां देखो सेकंड वाले को थर्ड से करेंगे, उसके बाद आगे हम नहीं करेंगे, ठीक है, एरे का साइज कुछ भी हो। तो ये जो पूरा कंपैरिजन हुआ, अब यहां पे देखो जब पूरा एक कंपैरिजन कंप्लीट हो गया तो हमारा जो ग्रेटेस्ट एलिमेंट था अपने जगह पे चला गया लास्ट पोजीशन पे। इसको हम बोलेंगे फर्स्ट पास, इसको हम बोलेंगे फर्स्ट पास। अब सेकंड पास चलेगा, तो फर्स्ट पास में जो फाइनल एरे हमें लास्ट में मिला है वहां से कंटिन्यू होगा। तो फर्स्ट पास में हमें एरे क्या मिला है, हमें एरे मिला है, मैं लिख लेता हूं जीरो वन टू थ्री, तो हमें एरे मिला है nineteen thirty three fourteen seventy four. तो अब फिर हम जीरो को वन से कंपेयर करेंगे फिर स्टार्टिंग से, तो जीरो पे क्या है नाइनटीन, वन पे क्या है थर्टी थ्री, सो नाइनटीन थर्टी थ्री से बड़ा है नहीं है, तो स्वैपिंग होगा नहीं होगा, तो हमारा एरे सेम रहने वाला है, राइट। सो ये क्या हो जाएगा nineteen thirty three then fourteen and then seventy four. Index लिख लेता हूं जीरो वन टू थ्री। अब क्या होगा, वन टू से कंपेयर होगा, तो वन पे कितना है थर्टी थ्री, टू पे क्या है फोर्टीन, तो थर्टी थ्री क्या है फोर्टीन से बड़ा है, तो हमारा एरे क्या हो जाएगा, स्वैप होगा कि नहीं, थर्टी थ्री और फोर्टीन आपस में स्वैप हो जाएंगे, तो हमारा एरे हो जाएगा नाइनटीन, थर्टी थ्री की जगह आ जाएगा फोर्टीन, फोर्टीन की जगह आ जाएगा थर्टी थ्री, then seventy four, फिर जीरो वन टू थ्री। अब देखो, अब हम टू को थ्री से कंपेयर नहीं करेंगे, क्यों नहीं करेंगे, क्योंकि हो गया हमारा सेवेंटी फोर तो ऑलरेडी सॉर्ट हो चुका था पहले पास में, ठीक है, तो इससे कंपेयर करने का कोई मतलब नहीं है। और अब यहां पे थर्टी थ्री भी अपनी जगह पे आ गया, सेकंड लास्ट प्लेस पे सबसे बड़ा एलिमेंट, तो ये हमारा कंप्लीट हो गया सेकंड पास, इसको हम बोलेंगे सेकंड पास, ठीक है। अब हमारा थर्ड पास चलेगा, तो एरे क्या है हमारा, थर्ड पास के लास्ट में हमको एरे क्या मिला, हमको एरे मिला nineteen fourteen thirty three seventy four. Index क्या है जीरो वन टू थ्री, तो जीरो वन से कंपेयर होगा, तो नाइनटीन फोर्टीन से बड़ा है क्या, हाँ भाई है, तो स्वैपिंग होगा, बिल्कुल होगा, तो हमारा एरे क्या हो जाएगा one two three four, so fourteen यहाँ आ जाएगा, नाइनटीन यहाँ आ जाएगा, then thirty three then seventy four, so zero one two three. अब वन को टू से करेंगे क्या, नहीं, वन को टू से नहीं करेंगे, क्यों, क्योंकि टू देखो सेकंड पास के लास्ट में सॉर्ट हो गया था, तो टू से कंपैरिजन नहीं करेंगे, बस इस पास में हमारा थर्ड पास है, इसमें सिर्फ एक बार कंपैरिजन होगा थर्ड पास में, ठीक है। अब देखो थर्ड पास कंप्लीट होने के बाद पूरा हमारा एरे असेंडिंग ऑर्डर में सॉर्ट हो चुका है, fourteen nineteen thirty three seventy four, right. So कितना पास यहां पे टोटल चला, तीन पास, वन टू थ्री एरे की साइज क्या थी? एरे की साइज फोर थी। तो ध्यान रखना, अगर एरे की साइज फोर है तो टोटल पासेस कितने चलेंगे? तीन। यानी अगर एरे की साइज एन है तो टोटल पास कितना चलेगा? एन माइनस वन ठीक है? दूसरा चीज तुम्हें क्या ध्यान रखना है कि पहले पास में कंपैरिजन कितनी बार हुआ? एरे की साइज हम मान लेते हैं, हमारे एरे की साइज है फोर, ठीक है? तो टोटल पास यहां पे कितना चला हमारा? टोटल पास चला हमारा तीन, मतलब एरे के जितने साइज है उससे कम। अब फर्स्ट पास में कंपैरिजन कितनी बार हुआ? सो देखो फर्स्ट पास में हमारा कंपैरिजन हुआ, मैं कलर चेंज कर लूं। फर्स्ट पास में कंपैरिजन कितनी बार हुआ? वन टू थ्री, यहां तो कंपैरिजन हुआ नहीं है कोई, तो तीन बार, मतलब जो साइज है एरे की उससे एक कम। सेकंड पास में कंपैरिजन कितनी बार हुआ? तो देखो एक दो, दो बार। थर्ड पास में कंपैरिजन कितनी बार हुआ? एक बार, देखो सिर्फ एक बार हुआ है, राइट। तो ध्यान रखना एरे की साइज अगर फोर है तो टोटल पास तीन चलेंगे, कंपैरिजन कितनी बार होगा? फर्स्ट पास में तीन बार, सेकंड पास में दो बार एंड थर्ड पास में एक बार। तो हम यहां से अगर इसको जनरलाइज करें कि एरे की साइज अगर एन है तो टोटल नंबर ऑफ पासेस कितने हो जाएंगे? एन माइनस वन, राइट। और फर्स्ट पास में कंपैरिजन कितनी बार होगा? N minus one times. Second pass में कंपैरिजन कितनी बार होगा? N minus two time. Third pass में कंपैरिजन कितनी बार होगा? एन माइनस थ्री टाइम, इस तरीके से। सो I hope इतना क्लियर हो गया होगा। तो चलो अब इसको लेके हम कोड लिखते हैं, प्रोग्राम में इसको हम इंप्लीमेंट करते हैं। सो, यहाँ पे मैं एक क्लास बना लेता हूँ, so just give me a minute. So मैं यहाँ पे एक क्लास बना लेता हूँ, क्लास का नाम मैं देता हूँ क्लास एबीसी, ठीक है। और इसके अंदर मैं एक मेथड बना लेता हूँ वॉइड सॉर्ट, और ये मेथड एक एरे एक्सेप्ट करता है, I N T A double R मान लो, और ये क्या करेगा, इस एरे को सॉर्ट करेगा। ओके, तो सॉर्ट कैसे करेगा? सो, सबसे पहले हमें एरे का लेंथ निकालना होगा। सो, एरे का हम लेंथ निकाल लेते हैं, I N T L assign with array का लेंथ क्या हो जाएगा, एरे का नाम क्या है, A double R dot length, L E N G T H, right. हमने एरे का लेंथ निकाल लिया। अब हमें क्या करना है, अब देखो हमें, हम यहाँ पे नेस्टेड फॉर का यूज करने वाले हैं। नेस्टेड फॉर का यूज मतलब फॉर के अंदर फॉर, क्यों? क्योंकि टोटल पासेस कितनी बार चलेंगी, चार बार। मतलब जनरल टर्म में बात करूं, एरे की साइज अगर एल है तो एल माइनस वन पास चलेगा और हर पास में कंपैरिजन होगा। तो यानी एक आउटर लूप हो जाएगा नंबर ऑफ पासेस के लिए, और उसके अंदर वाला जो लूप होगा वो हर पास के अंदर जितनी बार कंपैरिजन होगा उसको देखेगा, ठीक है। तो मैं यहां पे एक लूप चला देता हूं फॉर, और फॉर के अंदर फॉर को मैं स्टार्ट करूंगा जीरो से। So I N T I assign with zero और I less than L एंड then उसके बाद फॉर की बॉडी, अब देखो यहाँ पे आई असाइन विद जीरो और I less than L minus one करेंगे हम। क्यों? क्योंकि हम जीरो से स्टार्ट कर रहे हैं ना, तो अगर लेंथ एल है, मान लो एल में फाइव है, तो कितनी बार लूप चलना चाहिए? चार बार, क्योंकि ये जो हमारा फॉर है इन नंबर ऑफ पासेस जितने होंगे उतनी बार चलेगा। यानी कि एरे की साइज, अगर एरे का लेंथ फोर है तो लूप तीन बार चलना चाहिए। तो अब यहां देखो मैंने यहाँ पे एल माइनस क्यों किया, समझो इस चीज को। सो मान लो हमारे एरे का लेंथ है सिक्स, ठीक है, जो एरे यूजर ने यहाँ सेंड किया उसका लेंथ एल में कितना आया, सिक्स आया। तो अब यहाँ पे देखो I minus L minus one, तो एल माइनस वन कितना हो जाएगा, सिक्स है ना एल में, तो एल माइनस वन फाइव हो जाएगा। अब एक कंडीशन कब कब ट्रू होगा, जीरो के लिए वन टू थ्री फोर, कितनी बार चला, वन टू थ्री फोर फाइव। तो एरे की साइज सिक्स है तो हमारे फॉर कितनी बार चल रहा है, पांच बार। अगर एरे की साइज एट हुई तो ये फॉर कितनी बार चलेगा, सेवन, सेवन टाइम्स, आठ बार। सो I hope clear हो गया होगा कि क्यों यहाँ पे हम एल माइनस वन किए हैं, क्योंकि हम आई को जीरो से स्टार्ट कर रहे हैं। अगर आई को वन से स्टार्ट करते तो माइनस वन करने की जरूरत नहीं होती, ठीक है। अब इस लूप के अंदर हम क्या करेंगे, अब हर पास के अंदर जो कंपैरिजन होगा, पहले पास में कितनी बार कंपैरिजन हुआ था, एल माइनस वन टाइम्स, याद है ना, मैंने अभी बताया था कि अगर एरे की साइज हमारी, मान लो एरे की साइज सिक्स है, तो पहले पास में कंपैरिजन कितनी बार होगा, टोटल पासेस कितनी चलेंगी अगर एरे की साइज सिक्स है तो टोटल पास पांच होगा। और फर्स्ट पास में कंपैरिजन कितनी बार होगा, सिक्स माइनस वन यानी पांच बार। सेकंड पास में कितनी बार होगा, सिक्स माइनस टू यानी कि चार बार। थर्ड पास में कितनी बार होगा, सिक्स माइनस थ्री यानी कि तीन बार। फोर्थ पास में कितनी बार होगा, सिक्स माइनस फोर यानी कि दो बार। फिफ्थ पास में कितनी बार होगा, सिक्स माइनस फाइव यानी कि एक बार, ठीक है। अगर मैं इसको जनरल टर्म में बात करूं तो अगर एरे की लेंथ हमारी, अगर हमारी एरे की length, just give me a minute, मैं राइटिंग पैड कभी कभी काम नहीं करता है। अगर एरे की साइज एल है तो टोटल पास जो होगा कितना हो, कितनी बार चलेगा, एल माइनस वन टाइम्स। और फर्स्ट पास में कितनी बार कंपैरिजन होगा, L minus one time. Second pass में कितनी बार कंपैरिजन होगा, L minus two times. Third pass में कितनी बार कंपैरिजन होगा, L minus three times. I hope clear हो गया होगा। तो अब यहां पे हम लिखेंगे फॉर, अब एरे का पहला इंडेक्स हमेशा जीरो पे होता है तो जीरो से स्टार्ट करेंगे, I N T J assign with zero, condition दे देंगे हम जे लेस देन एल, अब यहां पे माइनस आई और minus one, minus I minus one मैंने क्यों किया अभी समझाता हूं, और फिर जे प्लस प्लस। अब इस लूप के अंदर आते हैं। अब यहां देखो हम, हमारा जो अंदर वाला फॉर है हम क्या चाहते हैं, पहली बार कितनी बार चले L minus one time, second बार कितनी बार चले L minus two times, third time कितनी बार चले एल माइनस थ्री टाइम्स। तो यहां पे देखो क्या होगा, एल मान लो एरे की लेंथ सिक्स है, ठीक है? तो अब यहाँ पे first time L minus I minus one तो फ़र्स्ट टाइम में कितनी बार ट्रू होगा फ़र्स्ट टाइम में वैल्यू क्या हो जाएगी? एल में सिक्स है ना? और आई में फ़र्स्ट टाइम कितना है? ज़ीरो तो six minus zero minus one कितनी बार हो गया, कितना हो गया? फाइव यानी यहाँ फाइव आया। तो ये लूप टोटल कितनी बार चलेगा? ज़ीरो के लिए ट्रू होगा वन के लिए टू के लिए थ्री के लिए और फोर के लिए। देखो कितनी बार चला? पाँच बार। One two three four five तो पहली बार ये पाँच बार चलेगा। एरे की लेंथ सिक्स है तो पाँच बार कंपेरिजन होगा। ठीक है? अब फिर देखो। So second time just give me a minute जब फिर कंडीशन आउटर फॉर्म में जाएगा आई प्लस प्लस पे तो आई की वैल्यू क्या हो जाएगी? वन हो जाएगी। जब दूसरी बार हम इनर फॉर्म में आएँगे तो क्या होगा? अब यहाँ पे L minus I minus one तो एल में अभी भी सिक्स है बट I में अब वन है तो six minus one minus one तो ये कितना हो गया? ये हो गया हमारा फोर तो अब ये कंडीशन लूप कितनी बार ट्रू होगा? ज़ीरो के लिए वन के लिए टू के लिए थ्री के लिए। तो अब ये लूप कितनी बार चला? चार बार। राइट अब अगली बार ये लूप कितनी बार चलना चाहिए? तीन बार ना? तो अब देखो क्या होगा। आई की वैल्यू उसके नेक्स्ट टाइम कितनी हो जाएगी? थ्री सॉरी टू फिर यहाँ पे क्या हो जाएगा? L minus I minus one तो एल में अभी भी सिक्स है आई में टू है माइनस वन तो कितना हो जाएगा? ये हो जाएगा थ्री तो कितनी बार ट्रू होगा ये? जे लेस देन तो जे की वैल्यू जब ज़ीरो होगी वन होगी टू होगी, यानी तीन बार। फिर उसी तरह अगली बार दो बार, फिर एक बार। तो I hope clear हो गया। सो, अब हम क्या करने वाले हैं? सिंपल कंपैरिजन यहाँ पे करने वाले हैं फॉर के अंदर ठीक है? सो, लूप दोनों समझ में आ गया हमने क्यों यूज किया है। अब यहाँ पे हम सिंपली लिखेंगे इफ़ यानी कि अगर जो हमारा ज़ीरो इंडेक्स पे एलिमेंट है मतलब ए डबल आर जे हमें क्या करना है? असेंडिंग ऑर्डर में अरेंज करना है ना तो ज़ीरो इंडेक्स पे जो असेंडिंग ऑर्डर क्या होता है? छोटे से बड़ा। तो अगर हमारा ज़ीरो इंडेक्स वाला एलिमेंट बड़ा हुआ किससे? उसके बगल वाले में। तो उसके बगल वाला कौन है? Zero plus one J plus one तो जे प्लस वन। तो उस केस में हम क्या कर देंगे? स्वैप कर देंगे, राइट? सो स्वैप कैसे करेंगे? अब इस चीज को समझो। सपोज uh, मान लो हमारे पास एरे है, मैं एक एरे का एग्जांपल लेता हूं। ये हमारा एरे है और इसमें एलिमेंट है zero one two three element है इसमें सपोज यहाँ पे है एट, देन है हमारा five, then fourteen and then nine, right? So हम यहाँ चेक करेंगे कि अगर ए डबल आर जे यानी ये एरे में जीरो इंडेक्स पे, इस एरे का नाम मान लो ए डबल आर है, ठीक है, जीरो इंडेक्स पे क्या है? एट। अगर ये बड़ा है जे प्लस वन तो जे में जीरो है, जीरो प्लस वन क्या हुआ? वन, तो वन पे क्या है? फाइव, फाइव से बड़ा है तो स्वैप करेंगे, यानी फाइव को यहाँ ला देंगे और जीरो इंडेक्स पे जो एलिमेंट है उसको यहाँ ला देंगे। तो कैसे करेंगे? यहाँ पे एक वेरिएबल ले लेते हैं टी और उसमें जीरो इंडेक्स वाले एलिमेंट को स्टोर कर लेते हैं। सो ए डबल आर और यहाँ पे जे।
ये हो गया। तो जीरो इंडेक्स पे जो एलिमेंट था उसको हमने टी में स्टोर कर लिया। अब क्या करेंगे, जीरो इंडेक्स पे जो फाइव है, जो वन इंडेक्स पे है उसको स्टोर कर देंगे। तो कैसे, ए डबल आर और यहाँ पे जे यानी जीरो इंडेक्स, और इस पे क्या स्टोर करेंगे, A double R J plus one. J में जीरो है तो जीरो प्लस वन वन, तो वन इंडेक्स का जो एलिमेंट होगा वो हमारे एरे में जीरो इंडेक्स पे स्टोर हो गया। और जीरो वाला इंडेक्स वाला एलिमेंट हमारा लॉस्ट भी नहीं, लॉस भी नहीं हुआ क्योंकि हमने उसको टी में स्टोर करके रखा हुआ है। और उसको अब कहाँ स्टोर करना है, सो ये देखो जो हमारा एट था उसको हमने टी में रखा है, और फिर यहाँ पे जीरो वन टू थ्री, इस लाइन में क्या होगा, A double R J assign with A double R J plus one, तो यहाँ पे फाइव आ गया। अब इस वन इंडेक्स पे हमें टी को स्टोर कर देना है, यानी जो जीरो का एलिमेंट था, तो हम लिखेंगे ए डबल आर और यहाँ पे J plus one assign with T. So I hope clear हो गया कि ये कैसे स्वैपिंग हुई, हो गया, हमारा एरे सॉर्ट हो गया। यही हमारा प्रोग्राम है। देखो समझाता हूँ, स्टार्टिंग से चल, चलते हैं हम लोग, ठीक है। सो सपोज मान लो हमारा एरे है जिसका नाम है ए डबल आर, इसी एरे को यूजर ने पास किया है सॉर्ट करने के लिए, ठीक है। सो यहाँ पे क्या होगा, सबसे पहले इसका लेंथ क्या है, so one two three four, four length है, इंडेक्स जीरो वन टू थ्री, तो यहाँ पे एल में कितना आ जाएगा फोर, ठीक है। अब फिर आई की value zero, zero less than, यहाँ पे एल माइनस वन ना, यानी फोर माइनस वन थ्री, तो zero less than three condition true, outer for के अंदर आएगा। फिर जे की value zero, zero less than L minus I minus one, zero less than L minus I minus one, यानी एल में कितना है फोर, आई में कितना है जीरो और माइनस वन, यानी zero less than three, condition हमारा है ट्रू इनर फॉर का, ठीक है। सो अब हम क्या करने वाले हैं, यहाँ पे कंप्यूटर कंडीशन ट्रू हो गया तो कंप्यूटर इनर फॉर के अंदर आएगा, इफ में चेक करेगा, तो ए डबल आर जे, तो एरे में जे इंडेक्स पे कितना है एट है, और A double R J plus one यानी जीरो वन प्लस वन यानी फाइव, वन इंडेक्स पे कितना है फाइव है, तो कंडीशन ट्रू हुआ, ट्रू, तो स्वैपिंग होगा। अब देखो A double R J zero index पे जो एलिमेंट है वो टी में स्टोर हो गया, यानी टी में आ गया हमारा फाइव, सॉरी एट, ठीक है। और फिर क्या होगा, मैं इसको थोड़ा यहाँ पे क्लीन कर लेता हूँ, so just give me a minute. So अब यहाँ पे क्या होगा, A double R J assign with A double R J plus one, यानी जीरो इंडेक्स पे क्या स्टोर हो जाएगा, जो वन इंडेक्स पे एलिमेंट है। एरे में वन जे प्लस वन यानी जीरो प्लस वन, वन इंडेक्स पे क्या है फाइव है ना, तो हमारे एरे में one two three zero one two three, तो यहाँ पे क्या आ गया फाइव, जीरो इंडेक्स पे वन इंडेक्स वाला एलिमेंट स्टोर हो गया। और फिर हम अगले स्टेप में क्या किए हैं, जो टी में हमने क्या स्टोर कर रखा था, जीरो इंडेक्स वाला एलिमेंट ना, उसको वन में स्टोर करना है ना, तो A double R J plus one assign with T, तो यहाँ पे आ गया हमारा एट। I hope ये स्टेप क्लियर हो गया होगा। अब कंप्यूटर इनर फॉर अभी कंटिन्यू होगा, ये कंप्यूटर if के बाहर निकला बट इनर फॉर के बाहर नहीं निकलेगा।
जब इनर फॉर का कंडीशन फॉल्स होगा तब इससे बाहर निकलेगा, फिर आउटर फॉर को कंटिन्यू करेगा, ठीक है। तो हमारा कंप्यूटर यहां से कहां चला जाएगा, आउटर फॉर के कंडीशन पे, J plus J plus plus. तो जे की वैल्यू कितनी हो जाएगी, जे की वैल्यू हो जाएगी वन, जीरो के बाद वन, फिर condition true, so J less than A J L minus I minus one, three आया था ना, तो zero less than three condition true, फिर अंदर आएगा। अब A double R J, J में वन है तो वन इंडेक्स पे कितना है हमारा, ये मैं कंप्लीट कर लेता हूं, तो वन इंडेक्स पे है हमारा एट, राइट, और A double R J plus one यानी वन प्लस वन, तो वहां पे कितना है फोर्टीन, तो eight greater than fourteen, condition true है क्या, नहीं है, तो इफ के अंदर का कोड एग्जीक्यूट नहीं होगा, स्वैपिंग नहीं होगी, यानी हमारा एरे सेम रह गया, जो एरे था वही रह गया, five eight fourteen nine zero one two three, ठीक है। अब क्या होगा, फिर कंप्यूटर कहाँ जाएगा, इनर फॉर के अपडेशन पे, तो आई की वैल्यू कितनी हो जाएगी, अब टू हो जाएगी, राइट। अब आई की वैल्यू टू हो जाएगी, सो आई की वैल्यू टू हो गई, two less than three, condition फिर से ट्रू, फिर अंदर आएगा तो A double R J two पे कितना है, फोर फोर्टीन है, और A double R J plus one, two plus one three, three पे कितना है, नाइन है, तो कंडीशन ट्रू है क्या, हाँ, टू इंडेक्स पे फोर्टीन है और J plus one three index पे नाइन है, कंडीशन ट्रू, तो स्वैपिंग होगा। तो फिर से कंप्यूटर if के अंदर आएगा और इफ के अंदर क्या होगा, टी के अंदर क्या स्टोर हो जाएगा, ए डबल आर जे पे जो एलिमेंट है, तो जे में कितना है टू ना, तो टी में जो टू इंडेक्स पे एलिमेंट है यानी फोर्टीन स्टोर हो गया। और फिर ए डबल आर जे यानी एरे में टू इंडेक्स पे क्या स्टोर हो जाएगा, एरे में जो टू प्लस वन यानी थ्री इंडेक्स पे जो एलिमेंट है नाइन, यानी एरे में A zero one two three so five eighteen, यहाँ पे टू इंडेक्स पे नाइन आ गया, राइट। और फिर अगले लाइन में A double R J plus one, J plus one यानी टू प्लस वन, यानी एरे में टू इंडेक्स पे टी में जो है, टी में क्या है फोर्टीन है ना, तो फोर्टीन यहाँ आ गया। देखो स्वैप हो गया कि नहीं, नाइन और फोर्टीन, राइट। अब हमें हमें पता है, मैंने बताया था ना कि लास्ट वाले एलिमेंट को अब आगे कंपैरिजन नहीं करेंगे क्योंकि आगे कोई एलिमेंट ही नहीं है। तो देखो यहाँ पे क्या होगा, जे प्लस प्लस जे की वैल्यू थ्री हो जाएगी। अब एक condition three less than three, J में भी थ्री है यहाँ भी थ्री, कंडीशन फॉल्स, कंप्यूटर इस इनर फॉर के बाहर निकल गया। तो जब इनर फॉर के बाहर निकला तो अब आउटर फॉर को कंटिन्यू करेगा, तो फिर से आउटर फॉर के अपडेशन पे जाएगा, आई प्लस प्लस, ये मैंने यहाँ पे प्लस प्लस आई लिख दिया है, इसको आई प्लस प्लस कर लो, सो आई प्लस प्लस, ए आई के पहले का प्लस प्लस हटा दो। तो अब आई की वैल्यू जीरो के बाद वन हो जाएगी, तो one less than L minus one है ना, यानी फोर माइनस वन यानी one less than three, one less than three, condition true. तो कंप्यूटर फिर कहाँ आएगा, फिर हमारा कंप्यूटर फॉर के अंदर आया, फिर जे में जीरो इनिशियलाइज हो गया, इनिशियलाइजेशन एग्जीक्यूट होगा तो। और अब देखो यहां पे कंडीशन, सो कंडीशन क्या है, J less than L minus one, तो जे में कितना है वन जीरो ना, तो zero less than L, L में फोर है माइनस आई, आई में अभी वन है माइनस वन, यानी जीरो लेस देन कितना हो गया है, ये हो गया two, zero less than two, right. तो अब देखो यहाँ पे क्या होगा, ए डबल आर जीरो, फिर जीरो इंडेक्स का एलिमेंट किससे कंपेयर होगा, जीरो प्लस वन, तो हमारे अभी यहाँ पे देखो जीरो पे क्या है, फाइव है ना, और जीरो प्लस वन पे क्या है भाई, एरे चेंज होकर फाइनल अभी एरे ये है ना हमारा, तो यहीं पे कंपेरिजन होगा ना। तो जीरो पे क्या है फाइव और जीरो प्लस वन पे क्या है एट, तो कंडीशन क्या हुआ, ट्रू या फॉल्स? फॉल्स, तो अंदर स्वैपिंग होगा नहीं होगा, राइट। फिर यानी एरे हमारा सेम रह गया, एरे हमारा, मैं इसको हटा दे रहा हूँ, ठीक है, मैं पूरा हटा दे रहा हूँ और फिर से इसको एलिमेंट याद रखना five eight nine fourteen, element है हमारा फाइव एट I think nine था fourteen, सो जीरो वन टू थ्री, अभी जीरो वन से कंपेयर हुआ तो एक कंडीशन if का फॉल्स हो गया तो स्वैपिंग नहीं होगा। फिर आई जे प्लस प्लस तो जे की वैल्यू वन हो गई, one less than two, one less than two condition true, फिर अंदर आएगा तो ए डबल आर जे यानी एरे में वन इंडेक्स पे क्या है एट है, और A double R J plus one यानी one plus one, two index पे क्या है नाइन है, तो कंडीशन ट्रू या फॉल्स, कंडीशन फिर से फॉल्स, तो स्वैपिंग होगा फिर से नहीं होगा। तो एक्चुअली अब आगे पूरा स्वैपिंग होगा ही नहीं, क्योंकि ऑलरेडी हमारा एरे सॉर्ट हो चुका है। मैंने ऐसा एरे लिया था कि ऑलरेडी सॉर्टेड फॉर्म में था, सिर्फ एक एलिमेंट था वो सॉर्ट हो गया। तो इस तरीके से हर बार लूप हमारा चलता रहेगा और सॉर्ट होता रहेगा, ठीक है। जब फाइनली हमारी आई की वैल्यू कितनी होगी, जब हमारी आई की वैल्यू थ्री होगी, जब यहाँ पे हमारी आई की वैल्यू थ्री होगी तो यहाँ पे अरे सॉरी टू होगी, तो ये कंडीशन क्या हो जाएगा, कंडीशन हमारा फॉल्स होगा। किसके लिए फॉल्स होगा, टू या थ्री के लिए? थ्री के लिए, राइट, क्योंकि यहाँ पे एल माइनस वन थ्री होगा ना, तो three less than three false हो जाएगा, फॉर से बाहर निकल जाएगा। और जब फॉर से बाहर निकला तो यानी एरे हमारा असेंडिंग ऑर्डर में सॉर्ट हो चुका है, ठीक है। सो I hope clear हो गया कि किस तरीके से हम bubble sort को अप्लाई करेंगे। अब नेक्स्ट क्वेश्चन ये है कि इस एरे को प्रिंट कैसे करोगे सॉर्ट करने के बाद। तो अगर प्रिंट करना हुआ तो यहीं पे एक और मेथड बना दो, या इसी सॉर्ट मेथड के अंदर ही, सॉर्ट मेथड के अंदर ही हम एक और लूप चला सकते हैं, आउटर लूप के बाहर एक और loop for I N T K assign with zero, then K less than L and then K plus plus, ठीक है। अब हमें प्रिंट करना है तो system dot out dot print, और एल एन में नहीं लगा रहा हूँ, मुझे एक लाइन में प्रिंट करना है। तो पहले हम एरे के एलिमेंट को, तो ए डबल आर के और उसके बाद स्पेस एक प्रिंट कर देते हैं, प्लस स्पेस, दो स्पेस दे देते हैं, ठीक है, ये हो गया। तो अब इस प्रोग्राम में हम मेन मेथड बना लेते हैं। सो इस प्रोग्राम में हम मेन मेथड बना लेते हैं। प्रोग्राम को रन करना है तो मेन मेथड बनाना होगा। मेन मेथड हम सेम क्लास के अंदर भी बना सकते हैं, तुम लोग को पता ही है। तो पब्लिक स्टैटिक वॉइड मेन स्ट्रिंग ऑक्स। अब इसके अंदर हमें ऑब्जेक्ट बनाना होगा एबीसी क्लास का, तो ABC OB assign with new ABC. So suppose तुम्हारा जो एरे है जिसको तुम्हें सॉर्ट करना है वो एरे कुछ ऐसा है, I N T, array का नाम ले लेते हैं ए, असाइन विथ, इसमें कुछ एलिमेंट है, एलिमेंट है मान लो fifty five comma then twenty comma then eighty nine comma then thirty six comma then eleven and then ले लेते हैं हम फिफ्टी फाइव ले लेते हैं, ठीक है। हमारा एरे है, इसको सॉर्ट करना है, तो सिंपल है, जो हमारा सॉर्ट मेथड है उसको कॉल कर दो। तो क्या लिखेंगे, ओ बी डॉट सॉर्ट, और इसमें क्या पास कर देंगे, हमारा एरे जिसको सॉर्ट करना है ए को पास कर दो। अब वो सॉर्ट करके प्रिंट कर देगा, ठीक है। तो मैं एक काम करता हूँ, इस एरे को पहले यहाँ मेन में भी प्रिंट कर देता हूँ। सो फॉर I N T मैं ले लेता हूँ यहाँ पे I assign with zero, then I less than array का लेंथ क्या है यहाँ पे, मैं ए डॉट लेंथ यूज कर लेता हूँ, A dot length and then I plus plus, और एरे को प्रिंट कर देते हैं। So system dot out dot print, और प्रिंट में हम एरे के एलिमेंट को, तो एरे का नाम क्या है यहाँ पे ए, और फिर आई, और फिर उसके बाद स्पेस प्रिंट कर देंगे, ठीक है। और अब यहाँ पे एक मैसेज दे देते हैं प्रिंट करने से पहले, system dot out dot print L N, और यहाँ मैसेज दे देते हैं array before sorting, so array before sorting, ठीक है। और मैं यहाँ पे एल एन भी लगा दिया हूँ ताकि लाइन चेंज कर दे। और उसके बाद यहाँ पे जहाँ पे हम सॉर्ट मेथड को कॉल कर रहे हैं उसके पहले हम मैसेज दे देंगे, so system dot out dot print L N array after sorting, ठीक है, ताकि हमें डिफरेंस पता चले। अब एक और काम करते हैं, यहाँ पे इस फॉर मेथड के बाद सॉर्ट मेथड में एक एल एन लगा देते हैं, ठीक है। नहीं तो ये जो document teach Y T Java जो नीचे टर्मिनल में जो लाइन है वो हमारे एरे के बगल में ही प्रिंट कर देगा। तो इस मेथड में लास्ट में एक लाइन लगाते हैं हम, system dot out dot print L N, अंदर कुछ नहीं देंगे, ये सिर्फ लाइन चेंज करने के लिए, ठीक है। ये हो गया प्रोग्राम, रन करते हैं इसको। सो जावा सी प्रोग्राम का नाम क्या है, A B C dot java, enter. So hopefully error नहीं होना चाहिए। Then java A B C enter. ये देखो एरे बिफोर सॉर्टिंग क्या है, array before sorting 5 22 18 89 36 11। ये देखो ये जो हमारा एरे है सेम वैसे ही प्रिंट किया है, दिखा। और फिर एरे आफ्टर सॉर्टिंग, ये देखो असेंडिंग ऑर्डर में एरे हमारा प्रिंट हो गया है, ठीक है। सो, uh, अगर मान लो इसमें तुम्हें पूछता है कि हमें एरे का ग्रेटेस्ट एलिमेंट फाइंड करना है, तो सिंपल है ना, एरे को तुम्हें असेंडिंग में सॉर्ट कर दो, लास्ट वाले एलिमेंट को प्रिंट कर दो। तो यहाँ पे तुम ऐसे कर सकते हो, ग्रेटेस्ट एलिमेंट प्रिंट करना है तो, तो यहाँ हम कर सकते हैं, यहाँ पे system dot out dot print L N greatest element of array is plus array का नाम क्या है यहाँ पे सॉर्ट मेथड में ए डबल आर, और फिर यहाँ पे एरे का लेंथ क्या है, एरे का लेंथ एल में है, और लास्ट एलिमेंट का इंडेक्स क्या होगा, एल माइनस वन ना, तो एल माइनस वन हो गया। फिर से रन करते हैं, सो java A B C dot java. और एक और काम करते हैं, यहाँ पे हम ये जो हम एरे को प्रिंट कर रहे हैं यहाँ, कहाँ प्रिंट कर रहे हैं, यहाँ पे, इसके बाद भी एक एल एन लगा देते हैं, क्योंकि वो यहाँ आउटपुट में देखो एरे भी आफ्टर सॉर्टिंग जो है हमारा एरे के ठीक बाद प्रिंट कर दे रहा है। तो इस लाइन में भी एक हम यहाँ भी एक system dot out dot print L N डाल देते हैं, system dot out dot print L N, बस, ठीक है। ये मैंने इसलिए डाला कि ये जब हमारा एरे प्रिंट करे तो मैंने एल एन तो नहीं लगाया है ना, उसके बाद लाइन चेंज कर दे। अगर ये लाइन चेंज नहीं होगा तो एरे आफ्टर सॉर्टिंग हमारे एरे के ठीक बगल में प्रिंट कर देगा, ठीक है। सो सेव कर लिया, रन करते हैं। So java C A B C dot java, then java A B C, array before sorting ये हमारा एरे है, एरे आफ्टर सॉर्टिंग ये हमारा एरे है, ठीक है। और फिर greatest element of the array is 89, दिखा, प्रिंट कर दिया। अब ये greatest element of the array is 89 इसलिए सेम लाइन में आ रहा है क्योंकि यहाँ पे हमारा एरे प्रिंट कर रहा है, एल एन तो है नहीं, और उसके ठीक बाद यहाँ पे, यहाँ पे हमारा एरे प्रिंट कर दे रहा है। तो इसका तरीका क्या है, तरीका ये है कि यहाँ पे तुम दे दो स्लैश एन, बैकवर्ड स्लैश और एन, ये लाइन चेंज करता है, ठीक है। देखो, या फिर चाहो तो उस लाइन के ऊपर system dot out dot print L N भी दे सकते हो। फिर से मैं रन करता हूँ, ये देखो आ गया एरे बिफोर सॉर्टिंग, फिर एरे आफ्टर सॉर्टिंग, फिर array greatest element of array is 89। So I hope clear हो गया कि bubble sort कैसे वर्क करता है। पॉसिबली मैं एक और वीडियोस बना, वीडियो बना के अपलोड करूंगा जिसमें मैं बात करूंगा सिलेक्शन सॉर्ट के बारे में, ठीक है। So thank you for watching this video and do like and subscribe this channel.